눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작할.
Hello everyone, welcome back to the channel. कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी ठीक हैं। और ये है मंडे का दिन और फिर शुरू हो गया है पूरा हफ्ता ऐसे ही मॉर्निंग में school, tiffin, lunch box, husband का ऑफिस, घर का काम। तो सुबह वही छः बजे उठने के बाद लग जाती हूँ मैं। तो सुबह में मैंने अपना जो जीरा पानी वाटर होता है, डिटॉक्स वाटर, वो ले लिया था। आरुष जा चुका था स्कूल, मैंने इसको स्कूल भेजने के बाद आज मैंने ब्लॉग स्टार्ट किया है। तो अगर रात को सब्ज़ी काट कर मैं रख लेती हूँ ना तो मुझे थोड़ा सा टाइम बच जाता है, लेकिन भिंडी की सब्ज़ी थी तो मैंने सोचा कि फटाफट से ही काट लेती हूँ। तो आरुष के स्कूल जाने के बाद मैंने भिंडी काटा था और जब वो हॉर्लिक्स वगैरह पी रहा था तभी मैंने भिंडी पानी में डाल दिया था ताकि वो अच्छे से क्लीन हो जाए तीन चार पानी से धोने के बाद। तो थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ले लिया, उसमें थोड़ा सा मैंने मेथी डाल दिया है, थोड़ा सा राई का दाना डाल दिया है और उसके बाद फिर इसको मैं ढक इसलिए देती हूँ ना फ़ौरन डालने के बाद कि यो ये ना पूरा चटक चटक के पूरे चूल्हे पर पड़ता है, दूध भी चढ़ा हुआ है उस साइड, इसलिए। तो जब ये इसका फ़ौरन जो होता है वो चटक गया था तड़का, फिर मैंने इसमें प्याज डाल दिया। प्याज मैंने अच्छे से दो तीन प्याज लिए मीडियम साइज़ के, और मुझे ना भिंडी में थोड़ा प्याज व्याज डाल के ना अच्छा लगता है ज़्यादा। वैसे सिंपल भिंडी का भुजिया भी बहुत अच्छा बनता है, बट थोड़ा सा प्याज डाल लो तो बड़ा अच्छा लगता है। और इसमें प्याज डालने के बाद इसको चला लेने के बाद इसमें बस हल्दी और नमक डालना है। बस दो ही दिन मसाले पड़ते हैं, इसमें ज़्यादा कुछ मसाला पड़ता ही नहीं है। तो हल्दी नमक डालने के बाद इसको थोड़ा ढक ढक के पकाना है। और साथ में मैं हस्बैंड के साथ बात भी कर रही थी क्योंकि वो ऑफिस जाने के लिए तैयार होते रहते हैं। तो जैसे कि अभी तो हमारा बस एक ही टॉपिक है, हम लोग जो घर ढूंढ रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, बस वही है कि कौन सा लेना है, कैसे लेना है, इसलिए तो बस अभी हमारा एक ही टॉपिक होता है। तो बस जिसको मैंने ढक दिया, ढकने के बाद इधर मैंने आटा लगा लिया था। आटा लगा के मैं छोड़ देती हूँ दस पंद्रह मिनट इसको अच्छे से सेट होने के लिए। अब एक बार मैं मैं इसको और भी अच्छे से बढ़िया से इसको ना आटा को खूब अच्छे से मरद दूंगी तो क्या होगा ना, वो अच्छे से सेट हो जाएगा। और इधर मैंने चाय भी चढ़ा दी है, चाय साथ में चढ़ा देती हूँ। हस्बैंड जैसे ही नहाने के लिए बाथरूम में जाते हैं कि मैं चाय चढ़ा देती हूँ ताकि अच्छे से ये पंद्रह बीस मिनट में ना अच्छे से बॉयल होकर तैयार हो। और ये मेरी भिंडी का भुजिया जो है ना वो लगभग तैयार हो चुका है। इसमें बस एक लास्ट मसाला ऐड करना है, उसके बाद मेरी जो सब्जी है वो डन हो जाएगी। और इधर मैं चाय पत्ती मेरी ख़त्म हो गई है तो चाय पत्ती भी मंगवाना है, एक दो सामान मंगवाना है अभी जो ख़त्म हो गया है घर में। उसका दाल वाल तो मैंने ऐसे ही मंगा लिया था सारा। और अभी फटाफट से एक लास्ट मसाला मैं इसमें ऐड करूँगी, चिकन मसाला। आप चाहे तो मटन मसाला या गरम मसाला देने पे ना उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता। अगर आप चिकन या मटन मसाला इसमें थोड़ा सा लास्ट में डाल दोगे ना तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और ये मैंने चाय में अभी डाल दी है अदरक और इलायची जो कूट के होता है ना वो डाल दिया है मैंने। और मेरी भिंडी की भुजिया बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बस इसको एक बार मसाला डाल के चिकन मसाला उसको चला के अब ढक देना है। और सुबह में ना चार चूल्हे होते हैं ना यार, वो भी ना बहुत ज़्यादा मतलब मुश्किल हो जाता है, एक भी खाली नहीं होता। तो क्या है ना, आरुष और उसके पापा का जो टाइमिंग है ऑफिस जाने का वो एक घंटा का गैप है ना, तो मुझे बीच में ना इनके लंच के लिए टाइम मिल जाता है। और साथ में मैं रोटी चढ़ा दूँगी, फटाफट से रोटी सेकती हूँ। इधर मैंने चाय में दूध डाल दिया, पत्ती वाली जो पानी होती है अच्छे से बॉयल हो गई थी। चाय मैं इसलिए पहले चढ़ा देती हूँ ना कि थोड़ा सा इसको ना अच्छे से बॉयल होने में टाइम हो, ताकि सुबह की पहली चाय कड़क वाली मिले। और इधर रोटी भी बन चुका है। और साथ में जो मैंने आपके साथ कितनी बार शेयर किया कि मुझे किचन भी पूरा क्लीन करना होता है हाउस हेल्पर के आने से पहले, तो फटाफट से मैं इनका लंच पैक कर दूंगी। अच्छा, लंच में मैंने ना इनको सुबह में बोलती हूँ ड्राई फ्रूट्स खा लो, तो ये बोलते हैं कि फिर चाय पीनी, ड्राई फ्रूट्स खा के फिर तुरंत चाय पियो ना, तो ये नहीं होता। तो मैं इनके जो Lunch Box में ही साइड से एक छोटे से बॉक्स में डाल देती हूँ, तो ये ऑफिस जाने के बाद ये ड्राई फ्रूट्स खाली पेट में ले लेते हैं। तो ये इनका ड्राई फ्रूट्स है। उसके बाद इनका लंच मैं फटाफट पैक करूँगी। लंच पैक करने के बाद मतलब सुबह में क्या बताऊँ, मैं अगर चाय हस्बैंड के साथ बैठ के पी लेती हूँ ना तभी पी लेती हूँ, नहीं तो मुझे चाय पीने का भी टाइम नहीं मिलेगा। और जैसे कि मैंने आपको आपको हर मॉर्निंग वीडियो में मैं शेयर करती हूँ कि जीरा वाटर जो मेरा डिटॉक्स वाटर होता है वो भी मैं उसको ना बॉयल करके और छान के मैं साइड में रख लेती हूँ और धीरे धीरे सिप सिप करके मैं पीती रहती हूँ। अगर मैं चाहूँगी ना कि बैठ कर मैं तसल्ली से ऐसे हाथ पैर जोड़ के बैठ के पीऊँ, फिर वो पॉसिबल नहीं हुआ। फिर आ, बेटे का स्कूल, हस्बैंड का ऑफिस, लंच, सब कुछ भी नहीं हो पाएगा। तो अपने लिए ना थोड़ा थोड़ा टाइम ऐसे ही निकालना पड़ता है, क्योंकि मॉर्निंग का टाइम ना हर मम्मीज़ के लिए बहुत ज़्यादा बिजी होता है, तो थोड़ा बहुत अपने लिए भी टाइम निकालना पड़ता है। सेल्फ के लिए भी थोड़ा सा ना टाइम मैनेज मैनेज करना पड़ता है, तो selfcare भी हो जाता है। एंड उसके बाद इनकी रोटी और वो भिंडी की सब्जी और दही मैंने कर दिया है पैक, और इनका Lunch Box हो गया है पैक। और अभी मैं चा छानूंगी चाय, और चाय में आराम से इनके साथ बैठ के ना तसल्ली से दस मिनट टाइम निकाल के मैं चाय पीती ही पीती हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए। उसके बाद मैं अपनी चाय छानूंगी, तो सबसे पहले मैं अपनी चाय में जगरी पाउडर डाल देती हूँ पहले, और उसके बाद मैं चाय छान लेती हूँ, उसको चम्मच से मिला लेती हूँ। और हस्बैंड के चाय में चीनी डालती हूँ, और साथ में पूर्णी का चाय भी होता है जो आ, मैं साइड में चाय छान के रख देती हूँ और उसको मैं ढक देती हूँ ताकि उसमें कुछ गिरे ना पड़े ना, इसलिए। अब वैसे जस्ट जैसे ही हम लोग चाय लेके बैठते हैं कि पूर्णी आ जाती है तो उसका चाय भी हो जाता है, और ढक दिया मैंने इसका चाय। उसके बाद फिर हस्बैंड जा चुके हैं ऑफिस। मैं अपने हॉल का हाल आपको लिविंग एरिया का दिखाती हूँ। और उसको ना फिर से बचपना चढ़ रही है उसको ना, बस ये जो मैंने मंगाया था ना बकेट कपड़े रखने के लिए, तो इसमें दो सेट आया था। तो एक मैं जो गंदे कपड़े होते हैं वो जमा करती हूँ धुलने के लिए, और एक मैंने और उसके आ, जो जितने भी एक्स्ट्रा खिलौना है, टॉयज़ वगैरह है, वो इसमें मैं डाल देती हूँ। तो अभी उसको नया नया चढ़ा हुआ है कि बस उसको सारा ना एक सामान ढूंढने के लिए पूरा बकेट ये उकट पकट के रख देता है, वो उलट पलट कर देता है। तो वो मैंने समेटा आधा समेटा है और पूर्णी के फटाफट से बर्तन साफ़ हो रहे थे तो मैंने कहा पहले सोफ़ा क्लीन कर लेती हूँ मैं, उसके बाद वो मैं धीरे से आराम से बकेट समेटूँगी। और वैसे बहुत सारे लोग ये सब काम भी अपने हाउस हेल्पर से करवाते हैं, लेकिन मैं जितना उठना बैठना झुकना जितना काम ये वाला हो सके ना मैं उतना खुद से ही करती हूँ। मतलब जितने एक्टिव रहो ना यार, तो एक तरह से वो अगर एक्सरसाइज आप नहीं भी करते हो ना तो थोड़ा बहुत ना आपका वो एक्सरसाइज वगैरह हो जाता है। उसके बाद फिर ये सारा समेट रही थी मैं, सारा टावल वगैरह जो भी है सब सब क्लीन व्लीन करके। और ये इस साइड टेबल पे जो आप टॉयज़ देख रहे होगे ना, ये आरस को भी कुकिंग करने का नया नया जो होता है ना वो जोश चढ़ा है, तो वो कुकिंग का उसका है, जो उसमें ना क्ले डाल डाल के मैगी बनाता है, ब्रेड बनाता है, सब बना के वो मेरे को बिठा के खिलाते रहता है। और ये मेरी नेबर है जो सामने रहती है, वो आ गई थी, उनको भी अपना घर सर्च करना है। एक्चुअली उनके ऑनर ने भी अपना घर सेल पे लगा दिया है, तो वो भी ढूंढ रही हैं। वो मेरे को बताती हैं कि आपको कुछ पता चला है तो वो बताओ, तो बस वही है। तो वो आ गई थी तो बैठी हुई थी, और तो मैंने सोचा मैं इनके साथ बैठकर अगर बात करूँगी फिर तो मेरा काम होने से रहा, तो वो भी मैनेज करना पड़ता है। तो साथ में मैं अपना काम भी कर रही हूँ। और पूर्णी को भी हड़बड़ी मची होती है, उसको भी, वो भी दस से ग्यारह घर काम करती है ना, तो उसको भी टाइम से पूरा झाड़ू पोछा करना होता है, तो वो भी कर रही थी। तो फिर जो सामने जो मेरी फ्रेंड रहती है उसने बोला कि चलो आप काम करवाओ, फिर मैं नेक्स्ट टाइम कभी आके बात करूँगी या फ़ोन से बात कर लेंगे। तो फिर ठीक है, वो चली गई। उसके बाद फिर मैंने बेडरूम क्लीन किया। पूर्णी जब तक ग्लास वगैरह क्लीन कर रही थी बालकनी का, तब तक मैंने बेडरूम क्लीन किया। और पूर्णी जा चुकी है काम करके, ये इसके टावल वगैरह होते हैं सब क्लीन करने के, यही यही डालती है। और सारा बर्तन वर्तन धुल चुका था, मैंने दूध भी साथ ही बॉयल, दूध भी मैं साथ में ही बॉयल कर लेती हूँ, बाद में बॉयल करने के लिए नहीं रखती हूँ इसलिए। और इसको मैं छन्नी से ढक दूँगी। उसके बाद हमारा सारा काम वाम ख़त्म हो गया। और आज मैं अपने नाश्ते में लूँगी ना पीनट बटर ब्रेड के साथ, तो पीनट बटर मैं फ्रीजर में रख देती हूँ ना, तो इसको मैं थोड़ा सा बालकनी में रख के आती हूँ, तो ये थोड़ा सा मेल्ट हो जाएगा, तो स्प्रेड हो जाएगा अच्छे से। पीनट बटर हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी होता है, इससे कोई फैट वैट नहीं होता है। और सारे कपड़े मेरे सूख गए थे, मैंने रात में ही लगा दिए थे, तो नहाने से पहले मैं सारे कपड़े अंदर कर लूँगी, जब टाइम मिलेगा तो मैं फ़ोल्ड कर लूँगी। और आज मैंने सोचा है अपने फेस पैक, फेस पे मैं कुछ लगाऊँगी, क्योंकि एक हफ़्ता से ज़्यादा हो गया मैंने फेस पे कुछ नहीं लगाया। तो ये मैं गई थी ना अपने मायके, तो मेरे छोटे वाले भाई ने दिया था ये। एक्चुअली ये इसमें ना बहुत सारी चीज़ें मिली हुई है, जैसे कि समुद्री नमक मिला होता है, अखरोट का होता है, ड्राई फ्रूट्स का बहुत सारा जो होता है वो पिसा हुआ होता है। इसको आप नारियल तेल, एलोवेरा जेल या शहद जो आपके चेहरे पे सूट करता है ना, उसके साथ मेल्ट करके आप इसको लगा लो। ये एक स्क्रबर टाइप का है, मतलब कि मल्टीपर्पज़ है, स्क्रबिंग कर सकते हो, ये फेस पैक भी है सब कुछ। तो मैंने एलोवेरा जेल के साथ इसको मिला लिया और अपने चेहरे पे हल्के हल्के से, इसको रखना नहीं है, सुखाना नहीं है, बस इसको हल्का हल्का स्क्रब कर लेना है, बिल्कुल अपने हाथों के धीरे धीरे से, ज़्यादा रगड़ना नहीं है। तो बस यही मैं पूरा काम करने के बाद थोड़ा सा टाइम ना मैं अपने लिए ऐसे ही निकाल लेती हूँ। और ऐसे ही होता है मेरा मॉर्निंग का काम, सारे लोगों को मैनेज करते हुए जो आ भी जाते हैं फ्रेंड वगैरह, उनको भी देखना पड़ता है, हस्बैंड का Lunch Box, उनकी ऑफिस, बेटे का स्कूल, उसका टिफ़िन, सब कुछ। तो यही था मेरा छोटू सा ब्लॉग, कैसा लगा? चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं कल के नेक्स्ट ब्लॉग।